Hello everyone, welcome to study IQ. और आज हम डिस्कस करेंगे थाउजेंड महत्वपूर्ण Current Affairs का पार्ट नंबर 3। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal और ये हमारे जनवरी से जुलाई तक के Current Affairs हैं। और इस वीडियो को अच्छे से देखिए, पहले दो पार्ट आपने देख लिए होंगे, अगर नहीं देखे तो वो भी देख लीजिए। और इसकी जो, अ, प्लेलिस्ट है वो आपकी, अ, जो है प्लेलिस्ट के अंदर जाके देखिए, Best 1000 Current Affairs की उसके अंदर डाले हुए हैं। तो दोनों पार्ट और तीसरा पार्ट आज भी डल जाएगा, तो देख लेना। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। जितनी भी क्लासेस होती हैं हमारी यूट्यूब के ऊपर, पेड कोर्सेज की जानकारी, वो सारा कुछ टेलीग्राम चैनल के ऊपर मैं शेयर करता हूं। यहाँ पे मेरे साथ वहाँ यहाँ पे 1,36,000 प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं जिसके अंदर जीएस का पार्ट आएगा, GS, GA, polity, history, geography, science, economics, जो भी पार्ट आएगा, तो वो मेरा 10,000 एमसीक्यू कोर्स परचेज कर सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट परचेज करने की है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई। और इसके अंदर आप विपन 20 कूपन कोड यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा, एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा फिफ्टी प्लस ट्वेंटी परसेंट। और एक चीज़ और बता दूं, 31 तारीख के बाद इस कोर्सेज के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। और एक चीज़ और, थर्टी फर्स्ट को ही इसके अंदर मॉक Test Series स्टार्ट होने वाली है और बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन होंगे। यूपी, अ, जो आपके यूपीएस की और स्टेट पीसीएस के लेवल के जो है उसके अंदर मैं मॉक टेस्ट के अंदर क्वेश्चन डालूंगा। ऑलरेडी एसएससी, रेलवे, डिफेंस वगैरह के हम ऑलरेडी कर रहे थे। और जीएस कोर्स के अंदर जो है हमारे, अ, जो है ये थ्योरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक वाइज हमने इसके अंदर स्टडी करी है। इन कोर्सेज को आप परचेज कहाँ से कर सकते हो, हमारी वेबसाइट study I Q dot com और हमारी ऐप study I Q ऐप के ऊपर। तो करेंगे कैसे, जाने की ऐप या वेबसाइट जैसे आप ओपन करेंगे, यहाँ पे होम पेज नजर आएगा, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको तीसरे नंबर पे दिखेगा और जीएस कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। तो बढ़ते हैं आगे इस लेक्चर के अंदर पहले क्वेश्चन की तरफ। वर्ल्ड लेप्रोसी डे, कुष्ठ दिवस जो होता है ये कब सेलिब्रेट करते हैं? पहली बात तो लेप्रोसी जो है बैक्टीरिया से होती है, that is mycobacterium leprae, mycobacterium leprae से होती है। और दूसरी बात यह है कि इसको हैंसन डिजीज़ कहा जाता है, हैंसन्स डिजीज़ भी इसको कहते हैं। और ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, one option is the right one. और इसका जो थीम है वो क्या है, that is beat leprosy and stigma, beat leprosy and stigma and advocate for, and advocate for, uh, advocate for mental wellbeing, mental wellbeing. तो this is the theme of the world leprosy day 2021। और ये वर्ल्ड लेप्रोसी डे हम सेलिब्रेट कब से स्टार्ट किया है, 1954 से। और एक ट्रिब्यूट देना महात्मा गांधी जी की ऊपर, महात्मा गांधी जी को ट्रिब्यूट देने के लिए ले-, लेप्रोसी डे हम सेलिब्रेट करते हैं। आंसर इसमें thirty first of January is the correct answer.
इसरो ने एक सैटेलाइट लॉन्च करी है जो कॉलेज स्टूडेंट द्वारा बनाई गई 28 फरवरी को, और इस सैटेलाइट का नाम क्या है? पहली बात तो 28 फरवरी होता है हमारा that is that is called national science day celebrate करते हैं हम इसको। और इस दिन रमन इफेक्ट रमन इफेक्ट के बारे में पता लगा था, सी वी रमन जी ने बताया था। और इसरो की जो ये सैटेलाइट का जो नाम है वो है that is Shri Shakti satellite. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Shri Shakti satellite is the correct answer. और ये लॉन्च कहाँ से किया गया है? P S L V C fifty one से लॉन्च किया गया है। और इसरो की अगर हम बात करते हैं तो इसरो के जो हेडक्वार्टर हैं that is the Bengaluru. 1969, 15 अगस्त 1969 को बना था और Bengaluru is the headquarter. This is super important part. ISRO की एक कमर्शियल आर्म है जिसका नाम क्या है? Antariksh. Antariksh is the commercial arm of the ISRO. और इसरो की बात करें, इसके हेडक्वार्टर बेंगलुरु के अंदर हैं और डायरेक्टर जनरल का नाम है के सिवान, के सिवान, सुपर इंपॉर्टेंट। और बेंगलुरु को हम स्पेस सिटी भी कहते हैं। Shri Shakti satellite is the correct one. Wild life crime control bureau, इन्होंने recently wild life trafficking syndicates in Jammu Kashmir जो है इसमें भांडाफोड़ किया है और इस गिरोह का तस्करी करने के लिए तो ये डब्ल्यू सी सी बी हेड के लोकेटेड कहाँ पे headquarter. Wild life crime control bureau के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? That is in the New Delhi. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. D option is the right one. Wild life जो क्राइम कंट्रोल ब्यूरो की बात करते हैं तो ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of environment and forest की मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और अभी हमारे इन्वायरमेंट मिनिस्टर कौन है? That is Bhupendra Yadav ji. Bhupendra Yadav ji जो है राज्यसभा सांसद हैं राजस्थान से। This is very important. Environment day कब होता है हमारा? इन्वायरमेंट डे होता है 5 जून को। और इन्वायरमेंट के लिए आपको पता होना चाहिए यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम के हेडक्वार्टर नैरोबी कीनिया के अंदर हेडक्वार्टर हैं। और इन्वायरमेंट के लिए एक आ, आ, जो है एसोसिएशन है that is called green peace. Green peace के हेडक्वार्टर हैं एम्स्टर्डम में। और आंसर इसमें D is the correct answer. New Delhi is the right one. Who है who was unanimous who was elected as the president of the Asian cricket council, मतलब आपके एशियाई क्रिकेट परिषद के जो है राष्ट्र अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो ये चुना गया जय शाह को। आंसर इसमें डी सी ऑप्शन बनेगा correct answer. Asian cricket council की बात करते हैं तो इसके जो हेडक्वार्टर हैं वो है कोलंबो, श्रीलंका के अंदर हेडक्वार्टर हैं। और जो है इसके चेयरमैन कौन है? अमिताभ चौधरी, जो वो भी इंडिया से हैं। प्रेसिडेंट कौन, नाम क्या है? That is Jay Shah. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। बीसीसीआई पता होना चाहिए, board of control for cricket in India, जिसके प्रेसिडेंट सौरव गांगुली, राजीव शुक्ला जी जो हैं इनके वाइस प्रेसिडेंट, और हेडक्वार्टर हैं वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के अंदर। Answer is C option is the correct answer. Jay Shah is the right one.
वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो पूर्व वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, इंडिया हैं, सॉरी, जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं वेंकैया नायडू जी, इन्होंने इनॉग्रेट किया आदि महोत्सव। आदि महोत्सव लॉन्च जो है इनॉग्रेट किया दिल्ली के अंदर। ये आदि महोत्सव जो है ऑर्गेनाइज किसके द्वारा करवाया गया था? बहुत सारे लोग इसके अंदर इन्वॉल्व थे और इसके अंदर जो है आपका आदि महोत्सव जो लॉन्च करवाया गया था तो वो ट्राइफेड द्वारा किया गया था। What is TRIFED? This is the, this is the, यहाँ पे लिखा होगा ट्राइफेड, uh, चलो मैं लिख देता हूँ, that is the tribal cooperative marketing development federation of India limited. This is the TRIFED. Clear? This is the TRIFED. और कौन सी मिनिस्ट्री रिस्पॉन्सिबल है? Ministry of tribal affairs, government of India responsible है इसके अंदर। आदि महोत्सव की अगर हम बात करते हैं तो आदि महोत्सव एक आपका सेलिब्रेशन है ट्राइबल कल्चर को सेलिब्रेट करने के लिए, उनके क्राफ्ट, क्यूजीन, कॉमर्स को सेलिब्रेट करने के लिए, और ये 2017 से हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, 2017 से। This is important one. Clear? अब हम बात करते हैं हमारे जो है ट्राइबल मिनिस्टर की। ट्राइबल मिनिस्टर कौन है? दैट इज हमारे अर्जुन मुंडा जी। अर्जुन मुंडा जी जो है हमारे ट्राइबल मिनिस्टर हैं। खुंती, खुंती झारखंड से जो है ये सांसद हैं। और यहाँ पे ट्राइफेड की अगर हम बात करें तो ट्राइफेड के जो चेयरपर्सन है वो कौन है? That is Ramesh Chand, Ramesh Chand Meena. Ramesh Chand Meena is the chairperson. Vice chairperson कौन है? प्रतिभा ब्रह्मा। और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? प्रवीर कृष्णा, प्रावीर कृष्णा। आंसर इसमें TRIFED is the right one, C option. पहली मेट्रो बताइए इंडिया के अंदर जिसने यूवी रेस को यूज करना स्टार्ट कर दिया है और सैनिटाइज करेंगे, ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज करेंगे। तो ये ये किसने? लखनऊ। लखनऊ मेट्रो जो है पहली इंडिया की मेट्रो बनी है जिसमें यूवी रेस का इस्तेमाल किया जाएगा और जो है प्रॉपर तरीके से जो है मेट्रोज को क्लीन किया जाएगा। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और इन्होंने न्यूयॉर्क एक्सपेरिमेंट किया है, न्यूयॉर्क मेट्रो के अंदर वो भी इसी तरीके से कर रहे हैं, वही एक्सपेरिमेंट जो है हमने किया है। अब इस चीज़ को सर्टिफिकेशन कौन प्रोवाइड कर रहा है? DRDO, defence research development organisation इसको सर्टिफिकेशन प्रोवाइड कर रही है। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि लखनऊ उत्तर प्रदेश की कैपिटल है और उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो आनंदीबेन पटेल जो है यहाँ की क्या है गवर्नर, योगी आदित्यनाथ जो है यहाँ के सीएम है। और डीआरडीओ की बात करें तो जी सतीश रेड्डी जो है यहाँ के चेयरपर्सन है, 1958 में बना था और new Delhi is the headquarter. और लखनऊ जो है आपका जो यूपी में आपको देखने को मिलता है दुधवा नेशनल पार्क, ठीक है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व देखने को मिलता है। आंसर इस सी ऑप्शन बनेगा right answer. Lucknow metro sanitise coaches using UV rays, ultraviolet rays. BCCI ने पहली बार कितने सालों बाद रणजी ट्रॉफी को जो है टूर्नामेंट को कैंसिल किया? पहली बार रणजी ट्रॉफी कैंसिल करी गई है। रणजी ट्रॉफी जो है 1934-35 से हम इसको खेल रहे हैं और रणजी ट्रॉफी संबंधित है किसके साथ? क्रिकेट के साथ संबंधित है। क्लियर।
और ये 87 ईयर्स बाद, सतासी सालों बाद जो है पहली बार ऐसे देखने को मिला कि रणजी ट्रॉफी कैंसिल हुई। तो आपको थोड़ा सा क्रिकेट के बारे में पता होना चाहिए। क्रिकेट के साथ जो है विजय हजारे ट्रॉफी जो पूछी जाती है पेपर में कई बार, सैयद मुश्ताक अली, सैयद मुश्ताक अली जो है ट्रॉफी होती है ये टी ट्वेंटी के लिए होती है, याद रखें, सुपर इंपॉर्टेंट पार्ट है। और रणजी ट्रॉफी तो है ही है, बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और क्रिकेट की बात करें, अगेन आपको पता ही है BCCI headquarter is in the Wankhede stadium Mumbai के अंदर, तो आंसर इसमें B option 87 year is the correct one. Paul Crutzen, Paul Crutzen जिनका हाल में देहांत हुआ है, इन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में नोबेल प्राइज़ जीता था, कौन सी फील्ड में? पॉल क्रूट्जन ने नोबेल प्राइज़ जीता था केमिस्ट्री की फील्ड में। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option is the right one. और इन्होंने बताया था formation and decomposition of ozone, बना formation and decomposition of ozone के बारे में बताया था, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। नोबेल पुरस्कार की बात करते हैं तो इसको जो है अल्फ्रेड नोबेल जी के नाम पे है, अल्फ्रेड नोबेल जी। अल्फ्रेड नोबेल वही पर्सन है जिन्होंने डायनामाइट को डिस्कवर किया था। छह फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और ये पांच प्राइज दिए जाते हैं स्टॉकहोम, स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं और एक प्राइज दिया जाता है आपका नॉर्वे ओस्लो के अंदर। नॉर्वे ओस्लो की बात करते हैं तो ये जो है आपका पीस प्राइज है और यहाँ पे दिया जाता है स्टॉकहोम में पांच, physics, chemistry, physics, chemistry, medicine, literature और इकोनॉमिक्स का अवार्ड दिया जाता है यहाँ पे। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, chemistry is the correct answer. Textile minister Smriti Irani, उस टाइम पे टेक्सटाइल मिनिस्टर स्मृति ईरानी थी, अभी तो पीयूष गोयल जी हैं। इन्होंने इनॉग्रेट किया इंडिया का international silk fair virtual portal के ऊपर, और किस जो है ये इसका कौन सा एडिशन था, तो ये कौन सा एडिशन था, तो ये एट्थ इंटरनेशनल सिल्क फेयर था जो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 को जो है ये कराया गया। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अभी हमारे टेक्सटाइल मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल जी। पीयूष गोयल जी टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं, कॉमर्स मिनिस्टर हैं, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के मिनिस्टर हैं, कंज्यूमर अफेयर के मिनिस्टर हैं और राज्यसभा सांसद हैं ये महाराष्ट्र से। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, eighth is the right one. कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने बोला है कंट्रीज को सत्ताईस हजार जो बच्चे नॉर्थ ईस्टर्न सीरिया क्राइसिस के अंदर फंसे पड़े हैं उनको अपने अपनी जगह के ऊपर लेके जाना, अपने अपने देश में लेके जाना, उसके जाने की अपील करी है। तो ये बोला किसने है? यूनाइटेड नेशन ने बोला है। यूनाइटेड नेशन ने कंट्रीज को बोला है। यूनाइटेड नेशन की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 को इसका जो है गठन किया गया था। 24 अक्टूबर जो है यूएन डे भी इसको हम कहते हैं। यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क के अंदर। सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंटोनियो गुटेरेस। एंटोनियो गुटेरेस जो है इनका नेम है। This is super important part, clear. और जो है सीरिया की बात चली है तो सीरिया के बारे में बात करता है तो सीरिया जो सीरिया की कैपिटल है वो है डमेस्कस। और बाशर अल असाद, बाशर अल असाद जो है यहाँ के क्या हैं, प्रेसिडेंट हैं। और Syrian pound, Syrian pound is the currency, Syrian pound is the currency. Answer इसमें B option, United Nation is the right one.
इनमें से इनोवेशन सैंडबॉक्स वेब पोर्टल जो है किसने सेटअप किया? इनोवेशन सैंडबॉक्स वेब पोर्टल, तो ये सेटअप किया किसने? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option. Bombay stock exchange 1875 में बना था, एशिया का सबसे ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है और इसका जो इंडेक्स है वो है सेंसेक्स। सेंसेक्स, क्लियर। और इसमें इंडिया की जो है आपकी 30 companies top most company represent करती हैं। Mumbai is the headquarter. Innovation sandbox जो है ये क्या करेगा? वर्क फ्लो जो है, वर्क फ्लो को बढ़ाएगा प्लेटफॉर्म को, और इसके अंदर जो है आपकी फाइनेंशियल टेक फर्म जो होती हैं और इंडिविजुअल और ऑफलाइन टेस्ट कर सकते हैं एप्लीकेशंस को। और इसको अप्रूवल किसने किया है? सेबी ने, क्योंकि ये इसके गाइडलाइंस द्वारा बनाई गई है, सेबी की गाइडलाइंस द्वारा बनाई गई है। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option, Bombay stock exchange is the right one. Year book पुस्तक के ऑथर कौन है? ईयर बुक पुस्तक के ऑथर कौन है? दैट इज सेठ, सेठ रोगन। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, Seth Rogen is the correct answer. और इसको पब्लिश कौन कर रहा है? That is the Penguin Random House. Penguin Random House इसको पब्लिश कर रहा है और इसमें ट्रू स्टोरीज और एसे की कलेक्शन है। By many a happy accident a autobiography of which leader? By many a happy accident किस राजनेता की आत्मकथा है? तो ये हमारे पूर्व वाइस प्रेसिडेंट हामिद अंसारी जी की। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Answer is B option, Hamid Ansari is the right one. Arbo, arbo, arboretum जो conserving over one two hundred ten species of trees found in the Shivalik range of Himalaya was inaugurated in which state? Himalaya की जो शिवालिक श्रेणी है उसमें दो सौ एक, दो सौ दस, अ, जो ट्रीज हैं उससे अधिक प्रजातियों को संरक्षण के लिए, अ, जो है वनस्पति संग्रह कहाँ पे उद्घाटन किया गया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड में। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन, उत्तराखंड में जो है उद्घाटन किया गया है। और बात करते हैं उत्तराखंड की, उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और जो है गैरसैंण जो है इनकी समर कैपिटल है और अब अलग से एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट भी बनाई गई है। पुष्कर सिंह धामी जो है यहाँ के क्या हैं? सीएम हैं। बेबी रानी मौर्य जो है यहाँ की गवर्नर हैं। यहाँ पे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है और गंगोत्री नेशनल पार्क, गोविंद पशु विहार, Rajaji national park, valley of flower national park और नंदा देवी नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं। और उत्तराखंड में कैपिटल देहरादून है। देहरादून के अंदर सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं और इंडियन मिलिट्री अकेडमी के भी हेडक्वार्टर हैं और हमारे फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट भी यहाँ पे देखने को मिलता है। आंसर इसमें C option, Uttarakhand is the right one. Oxford languages द्वारा हिंदी वर्ड ऑफ ईयर 2020 जो है उसकी नेमिंग किसने करी? ऑक्सफोर्ड ने। और कौन सा नाम दिया गया है? तो ये नाम दिया गया है आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता is the 2020 Hindi word. This is super important, B option बनेगा करेक्ट आंसर। आत्मनिर्भरता का मतलब वो क्या होता है? सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भरता यानी कि self dependent. Answer is B option is the correct answer, आत्मनिर्भरता।
Ministry of environment forest and climate change की मिनिस्ट्री ने एक नेशनल एक्शन प्लान जो है आपका रिलीज किया था कौन सी स्पीशीज़ के ऊपर। देखिए एक्चुअली इन्होंने किया था national marine turtle action plan, answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, मरीन टर्टल के ऊपर। Ministry of environment forest and climate change की मिनिस्ट्री ने, और कहाँ पे, न्यू दिल्ली के अंदर ये लॉन्च किया। और आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। क्लाइमेट चेंज के जो मिनिस्टर हैं अगेन भूपेंद्र यादव जी हैं, जो राज्यसभा सांसद हैं, कहाँ से, राजस्थान से। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, D option, marine turtle. कौन सा बैंक जो है जिसने डिसाइड किया not to allow its customer to withdraw money from the non E M V automated teller machine effective from the February 2021। Feb 2021 से ऐसे कौन से बैंक ने मना किया कस्टमर्स को कि अगर जहां पे नॉन ई एम वी होगा तो वहां पे ये कर नहीं पाएंगे, ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। नॉन ई एम वी, पहली बात तो नॉन ई एम वी जो आपकी ट्रांजैक्शन होती हैं वो कौन सी होती हैं, ये वो होती हैं जो आपका जो कार्ड होता है ना उसका जो मैग्नेटिक स्ट्रिप्स लगी होती हैं उसको रीड कर लेती हैं और रीड कर लेती हैं and do not hold the ATM card during the transaction. मतलब वो जो है आपकी जो आपके कार्ड होता है, कार्ड, कार्ड की रीडिंग्स उसने ली और उसके बाद उसको छोड़ दिया, तब पैसे निकाल सकते हो। लेकिन आजकल आपने देखा होगा कार्ड जो है वो एटीएम मशीन के अंदर ही होता है जब तक ट्रांजैक्शन नहीं होती, तो जो, जो निकाल लेते थे तो that is called non E M V, clear. इसीलिए इन्होंने कहा है कि वो आप नहीं निकाल सकते। तो ये बोला है किसने है, पंजाब नेशनल बैंक ने बोला है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. New Delhi is the headquarter, S S Mallikarjun Rao is the CEO, Lahore Pakistan के अंदर ये बना था। और आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Punjab National Bank is the correct answer. World wetland day 2021 का जो है थीम क्या था? वर्ल्ड वेटलैंड डे 2020 का थीम था that is wetland and water. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. World wetland day celebrate कब किया जाता है? 2 फरवरी को। और सेलिब्रेट कब से करने लगे हैं? 2 फरवरी 1971 से सेलिब्रेट करने लगे हैं हम। और क्योंकि उस टाइम पे कन्वेंशन हुई थी, कन्वेंशन हुई थी वेटलैंड्स की, लेकिन सेलिब्रेट हमने वर्ल्ड का पहला वेटलैंड डे सेलिब्रेट किया था उन्नीस सौ सतानवे में। लेकिन 2 फरवरी 1971 को एक कन्वेंशन ऑन वेटलैंड हुई थी, ये याद रखना, कन्वेंशन ऑन वेटलैंड, क्लियर, जिसे आप रामसर कन्वेंशन कहते हैं, लेकिन हम सेलिब्रेट 1997 से करने लगे थे। दिस इज important answer इसमें wetland and water is the correct answer. Maritime Union of India has urged the government to take cognizance of which declaration on sea, uh, seafarer well-being and crew change in the formulation of Maritime India Vision 2030. Maritime Union of India ने सरकार से आग्रह किया है कि मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 के निरूपण में वेल सीफर वेल बीइंग और क्रू चेंज पर कौन सा जो है घोषणा पत्र इन्होंने जारी किया। घोषणा पत्र की बात कर रहे हैं मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 के लिए, तो घोषणा पत्र का नाम है नेपच्यून डिक्लेरेशन। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और इसको जो है फॉर्मुलेट किसने किया है? That is a ministry of ports, ministry of ports shipping and waterway की मिनिस्ट्री ने जो है इसको जो है फॉर्मुलेट किया है। और हमारे पोर्ट शिपिंग एंड वाटरवे की जो मिनिस्ट्री है वो कौन है आपके मिनिस्टर? सर्वानंदा सोनोवाल जी। सर्वानंदा सोनोवाल जी जो हैं आयुष मिनिस्टर भी हैं, सर्वानंदा सोनोवाल जी, क्लियर। और ये जो आपका मैरीटाइम इंडिया एक्शन प्लान है, इसके अंदर क्या है कि जितने भी वर्कर्स हैं उनको री जो है रिकॉग्नाइज करना और उनको प्रायोरिटी बेसिस के ऊपर जो है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रोवाइड करना, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रोवाइड करना। This is important. Answer इसमें D option Neptune is the right one. कौन सी कंट्री ने जीता है award 2021 men's handball world championship जो आपकी इजिप्ट में हुई थी? 2021 मेंस हैंडबॉल चैंपियनशिप ये जीती किसने है? That is Denmark. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, Denmark is the right one. और आपको मैं बता दूं इंटरनेशनल जो हैंडबॉल फेडरेशन है ये हुई थी जनवरी के अंदर, 13 से 31 जनवरी के आसपास जो है देखने को मिली थी। और इसमें 32 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था। पहले जो है आपकी जब स्टार्ट हुआ था तो 24 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती थी, अब 32 टीमें पार्टिसिपेट करती हैं। और ये तीसरा वर्ल्ड चैंपियनशिप था जो आपका अफ्रीका इजिप्ट के अंदर हुआ, और दूसरा जो है दूसरा जो है तीसरा था ये, और दो आपके ऑलरेडी इजिप्ट के अंदर हो चुके हैं और एक यूरोप से बाहर हुआ था। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। अगर आपसे पूछा कि ये इंटरनेशनल जो है आपका international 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 handball federation, international handball federation के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? That is a Basel Switzerland के अंदर हेडक्वार्टर हैं। और इनके प्रेसिडेंट का नाम क्या है? डॉक्टर हसन मुस्तफ़ा, हसन मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा, ठीक है, इंटरनेशनल हैंडबॉल फेडरेशन के। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है हर घर पानी हर घर सफाई मिशन जो वर्चुअली लॉन्च किया गया है? तो शुभारंभ किसने किया है? पंजाब सरकार ने। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और इसलिए क्या किया गया है कि 100% जो है आपके हर घर में पाइप्ड वाटर, पाइप से जो पानी जाता है वो पहुंचा दिया जाएगा, खास करके पूरे रूरल एरियाज के अंदर। इंडिया में अर्बन एरियाज में तो है ही है, रूरल एरियाज के अंदर। और इसको फंड कौन कर रहा है? वर्ल्ड बैंक कर रहा है, जल जीवन मिशन कर रहा है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, नाबार्ड कर रहा है, और आपका जो स्टेट है वो पार्टिसिपेट कर रही है इसके अंदर का। This is important one, clear. और बात करते हैं यहाँ पे पंजाब की, तो पंजाब की जो कैपिटल है वो है चंडीगढ़। और मैंने आपको बताई था Amarinder Singh is the CM और गवर्नर का नाम है VP Singh Badnore, VP Singh Badnore, clear. और यहाँ पे बहुत सारे आपके वेटलैंड्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, हरिके वेटलैंड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पे, और that is कथालूर, कथालोर कुशी, कुशी, कुशलियान, कुशलियान, ठीक है, that is called कथ, Kathalor Khushlian wild life sanctuary है, नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पे, ठीक है, झज्जर बचोली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, और तकन, तखनी रह, तखनी रेहा, रिहामपुर, तखनी रेहामपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलती है। आंसर इसमें D, Punjab is the right one, Punjab.
Little book of encouragement, इस पुस्तक के ऑथर कौन है? इस पुस्तक के ऑथर कौन है? दलाई लामा। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और इस बुक को एडिट किसने किया है? रेणुका सिंह ने एडिट किया है। और पब्लिश किसने किया है? That is a Penguin Random House ने। पेंगुइन रैंडम हाउस ने इसको पब्लिश किया है। This is very very important, clear. Penguin red Random जो है बुक हाउस ने किया है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option, Dalai Lama ji. पहली स्टेट की ह्यूमन मिल्क बैंक जो आपका ऑप्ट किया गया है एर्नाकुलम जनरल हॉस्पिटल के अंदर। एर्नाकुलम जनरल हॉस्पिटल के अंदर ह्यूमन मिल्क बैंक बनाया गया है और ये कहाँ पे है? So that is in the Kerala. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। एक्चुअली जो है ये केरल के अंदर किया गया है और इसको सपोर्ट किसने दिया है, कौन से क्लब ने? That is a Rotary club, Rotary Club of the Cochin Global, उन्होंने जो है इसको सपोर्ट किया है। इसके अंदर क्या है कि जो बच्चे न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, कई बार क्या होता है कि मदर बीमार होती है, जब बच्चे बीमार होते हैं और इनसफिशिएंट ब्रेस्ट मिल्क प्रोडक्शन नहीं हो पाती, तो वो बच्चे को बच्चे को दूसरी मदर का जो है ब्रेस्ट मिल्क मिल जाएगा। इसीलिए जो है ह्यूमन मिल्क बैंक जो है यहाँ पर स्थापित किया गया है। केरल की अगर हम बात करते हैं तो केरल की जो कैपिटल है वो है तिरुवनंतपुरम। पिनारी विजयन जो है यहाँ के सीएम का नाम है। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर का नाम है। यहाँ पे जो है यहाँ पे बहुत सारे आपके जो है नेशनल पार्क है। इराविकुलम नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, मान Mathikettan Shola national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Anamudi Shola national park और पंबादुम शोला नेशनल पार्क देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें D is the correct answer, Kerala is the right one. India का पहला सेंटर बताइए वेटलैंड कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट के लिए जो कौन से शहर में सेटअप किया गया? तो ये कौन से शहर में सेटअप किया गया? That is in the Chennai. Chennai is the correct answer. National Centre for Sustainable Coastal Management Chennai, wetland conservation and management, this is super important part, clear. और मैंने आपको बताया था वर्ल्ड वेटलैंड डे कब होता है, दो फरवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं। Answer is Chennai is the correct answer. Indian American बताइए जिनको acting chief of staff of US space agency जो है अपॉइंट किया गया था, तो एक्टिंग इंडियन अमेरिकन तो that is called Bhavya Lal. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अगर आपसे पूछा कि chief of chief of staff at NASA कौन है, अब chief of staff at NASA कौन है, तो उनका नाम है that is Suzy Perez Quinn जो है ये हैं, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं नासा की, तो नासा के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नेशनल नेशनल जो है space administration, national aeronautic space administration, जिसके हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन के अंदर। और इसका मोटो क्या है? For the benefit of all. Administrator कौन है यहाँ पे? Bill Nelson, Bill Nelson. This is important one. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर।
Mega investment textile park Mitra scheme के अकॉर्डिंग कितने टेक्सटाइल पार्क जो है इस्टेब्लिश किए गए तीन सालों के अंतर्गत, मतलब किए जाएंगे, कितने टेक्सटाइल पार्क सेलिब्रेट बनाए जाएंगे? सात आपके टेक्सटाइल पार्क बनाए जाएंगे। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और इसमें जो है हम डबल करने वाले हैं इंडस्ट्री साइज को, और कितना पैसा लगेगा, USD 300 billion dollar, 300 billion dollar द्वारा। और ये कब तक कंप्लीट हो जाएगा? 2025 2026 तक जो है इसको कंप्लीट हम कर देंगे। This is important one. Seven आपके जो है टेक्सटाइल पार्क हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? C option is the right one. Again textile minister कौन है हमारे? पीयूष गोयल जी, जो महाराष्ट्र से सांसद हैं, राज्यसभा सांसद। अगर टेक्सटाइल आपके mega investment park Mitra scheme लागू हो जाती है तो इससे क्या होगा? ग्लोबली कॉम्पिटिटिव मार्केट बन जाएगी, हम लार्ज इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर पाएंगे, इंप्लॉयमेंट जनरेशन होगी और एक्सपोर्ट हम कर पाएंगे। जिसके मेन फीचर क्या है? सात आपके टेक्सटाइल पार्क तीन साल में लगाए जाएंगे और आपका वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा ग्लोबल चैंपियंस और एक्सपोर्ट के अंतर्गत। तो this is important one. Multipurpose seaweed park जो है इस्टेब्लिश किया जाएगा कौन सी स्टेट में? मल्टीपर्पज सीवीड पार्क जो है सेटअप किया जाएगा कहाँ पे? That is in the Tamil Nadu. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। तमिलनाडु की बात करते हैं तो कैपिटल का नाम है चेन्नई। एम के स्टालिन जो है यहाँ के सीएम का नाम है। बनवारी लाल पुरोहित जो है यहाँ के गवर्नर का नाम है। मुदुमलाई नेशनल पार्क है यहाँ पे, मुकुर्थी नेशनल पार्क है, इंदिरा गांधी अन्नामलाई शोला नेशनल पार्क है, not Shola national park, Annamalai national park है, Guindy national park, gulf of Mannar और आपका जो है पालनी हिल्स नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Tamil Nadu is the right one. Commonwealth human rights initiative जिसने बोला है जो है भारत में पत्रकारों के खिलाफ राजद्रोह के मुकदमे वापस लेने का आह्वान किया है, तो ये C H R I that is Commonwealth Human Rights Initiative जो है इसके हेडक्वार्टर बताने हैं, ये कहाँ पे हैं? That is in the New Delhi. New Delhi के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। सुपर इंपॉर्टेंट। इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? That is Sanjoy Hazarika. Sanjoy Hazarika, this is important one. Sanjoy Hazarika is the name. हमारे होम मिनिस्ट्री ने ऑर्डर दिया है नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को ताकि जो है इजराइल एम्बेसी दिल्ली के अंदर जो भी एक्सप्लोजन हुआ है वो फटाफट प्रोब करें। और इस डायरेक्टर जनरल कौन है हमारे नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के कौन है? तो पहली बात तो वाई सी वाई सी मोदी जो हैं ये नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के जो है आपके वाई सी मोदी जो है नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के जो हैं आपके डायरेक्टर जनरल थे। और जो अभी अगर हम बात करें एट प्रेजेंट की बात करते हैं तो अभी कौन है? कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह जो आपके कुलदीप सिंह जो है डायरेक्टर जनरल है अभी, Kuldeep Singh, this is important one. पहले वाई सी मोदी थी जब ये ये हुआ था। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर है। अमित शाह जो है हमारे मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल हैं इसके लिए। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन।
संगीता बहादुर जो अपॉइंट की गई हैं next commissioner of India to which country, कौन सी कंट्री में? तो ये है माल्टा कंट्री में हाई कमिश्नर अपॉइंट की गई हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। माल्टा कंट्री की बात करें तो Valletta, Valletta is the currency और George Vella, George Vella is the president name. Answer इसमें Malta is the right one, Malta. युद्ध अभ्यास एक आपका ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में देखने को आपको मिली? युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज जो है ये आपको देखने को मिली US India, US India, US India military exercise है ये, और युद्ध अभ्यास 20 थी ये। और ये हुई कहाँ पे थी? Bikaner district in Rajasthan, Bikaner district Rajasthan. और ये हमारा सोलहवां एडिशन था, सिक्सटीन्थ एडिशन था। This is important one, clear. और इसमें 250 सोल्जर्स आपके यूएसए थे और 250 सोल्जर इंडियन सोल्जर थे जिन्होंने पार्टिसिपेशन दी। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, US is the right one. World cancer day 2021 का जो थीम है वो क्या है? वर्ल्ड कैंसर डे 2021 क्या थीम क्या है? वर्ल्ड कैंसर डे हम सेलिब्रेट करते हैं 4 फरवरी को, और इसका जो थीम था that is I am I will, और इसका जो थीम है I am and I will, together all our action matter, together all our action matter, ये फुल है एक्शन मैटर। एक्चुअली 2019 से 2021 तक आपका I am and I will का ही थीम था, ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कैंसर डे 4 फरवरी को सेलिब्रेट करते हैं। कैंसर क्या होता है कि कोई सेल है वो आपका अनकंट्रोल डिवीजन होने लग जाती है तो उसको हम कैंसर कहते हैं। Answer is C option is the correct answer. World cancer day 4 February. कौन सी कंट्री ने मेडल टैली में टॉप किया है first Asia online shooting championship के अंतर्गत? तो ये इंडिया ने आपका जो है, इंडिया ने मेडल टैली में टॉप किया है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और इसको ऑर्गेनाइज किसने करवाया था? कुवैत शूटिंग फेडरेशन ने ऑर्गेनाइज करवाया था, जिसमें 24 मेंबर जो है पार्टिसिपेट किए थे इंडिया की साइड से, जिसमें इन्होंने 11 मेडल जीते। 11 में आपके 4 जो हैं गोल्ड हैं, 2 सिल्वर हैं और आपके 5 जो हैं आपके दैट इज अ ब्रॉन्ज हैं। ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है। और इसमें 274 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया था, 22 एशियन कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। This is important one. Answer इसमें Bharat is the correct answer. तो यहाँ पे रैंक देख लीजिए। तो यहाँ पे जो आ, जो टैली है आपकी, तो इन्होंने पूछा था टैली के अंदर जो है आपके आई मीन टू से कितने मेडल्स आए, ठीक है। तो यहाँ पे आ, जो है आपके आ, जो आई India tops medal tally, तो ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो ये शायद गलत लग गई है picture. Medal tally Asian online shooting federation, answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। बस 11 मेडल जीते थे, ये पता होना चाहिए, 11 मेडल जीते थे। चलिए जी अगले क्वेश्चन की तरफ। ये पिक्चर शायद गलत लग गई है मेरे से। कौन सी कंट्री ने होस्ट किया Indian Ocean Region Defence Ministry Conclave 2021? Indian Ocean Region Defence Minister Conclave 2021 कहाँ पे हुआ, होस्ट किया गया? That is Bharat, India is the correct answer. और ये जो है इसका थीम क्या था? That is enhanced peace security cooperation in the Indian Ocean. दोबारा रिपीट कर रहा हूं मैं, that is the enhanced peace security and cooperation is the theme. Super important part है। आंसर इसमें India is the correct answer, India. और यहाँ पे जो है एक्चुअली क्या था, एरो इंडिया की मीटिंग चल रही थी, इसकी साइडलाइन में ये जो है किया गया था, साइडलाइन में किया गया था ये। What is the aim of the SpaceX start, star Starship prototype rocket जो आपका रिसेंटली एक्सप्लोड किया गया, एक्सप्लोड हो गया जब वो उसको टेस्ट लॉन्च के बाद उसको लैंड करवा रहे थे, तो अब एक्सप्लोड हो गया। तो इसका स्टारशिप का नाम क्या था? Starship S N ten. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और ये जो है आपका कितने एल्टीट्यूड के ऊपर छोड़ा गया था? दस हज़ार किलोमीटर के एल्टीट्यूड के ऊपर छोड़ा गया था। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और अगेन आपको पता है कि आपका जो इसमें फाल्कन नाइन जो है रॉकेट जाता है, answer is C option. SpaceX की बात करते हैं तो स्पेस एक्स के फाउंडर सीईओ का नाम क्या है? सीईओ का नाम क्या है? That is Elon Musk, Elon Musk. और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कैलिफोर्निया यूएस के अंदर हेडक्वार्टर है। दो हज़ार दो में ये बना था SpaceX Starship S N ten. This is important one. The government has propose the union budget 2021-22, जिसके अंतर्गत कितनी मंडीज को इन जो है आपको इंटीग्रेट किया जाएगा national agriculture market e NAM platform के ऊपर। E NAM platform that is the national agriculture market platform, जो इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है उसके अंतर्गत जो है आपने कितनी मंडीज को बोला। तो यहाँ पे देखिए जी जो है ये मंडीज जो है हज़ार हज़ार और मंडियों को जो है इसमें इंटीग्रेट करने की यहाँ पे बात करी गई है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, D option, this is important one, clear. और मैं आपको बता दूं हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं, जो agriculture and family welfare minister हैं। और सांसद हैं कहाँ से? मुरैना मध्य प्रदेश से ये सांसद हैं, मुरैना मध्य प्रदेश। हज़ार is the correct answer. कौन सी स्टेट ने लॉन्च की है स्कीम ताकि वो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे जो आपकी इनोवेटिव स्टार्टअप कंपनी है फॉर द स्टार्टअप के लिए, for the IT patient, IT patient, IT patent के लिए, sorry not patient, IT patent के लिए जो है स्टार्टअप uh, जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। कौन सी स्कीम प्रोवाइड करेगी? तो दैट इज द कौन सी स्टेट प्रोवाइड करेगी? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है ये एक स्कीम लॉन्च कर रहे हैं जिसके अंदर फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है इनोवेशन स्टार्टअप्स के लिए, जो आईटी पेटेंट्स के लिए जो है महाराष्ट्र सरकार जो है स्पॉन्सर करेगी, बूस्ट करेगी। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और इसके अंतर्गत जो है एक सौ बीस से एक सौ पचास स्टार्टअप जो हैं आपके सपोर्ट किए जाएंगे with the financial assistance of two rupee two lakh से दस लाख रुपए तक के। ये जितने भी दो लाख से दस लाख रुपए तक के जो हैं आपके स्टार्टअप को पैसा फाइनेंशियल हेल्प मिलेगी। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे उद्धव ठाकरे जी जो हैं सीएम हैं, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं, Mumbai is the capital. Navegaon national park है यहाँ पे, संजय गांधी Borivali national park, Chandoli national park, Tadoba national park और गुगामल नेशनल पार्क देखने को मिलता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। एक सेकंड, ओके, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज करी है guideline for the setting up of the limited purpose clearing corporation by the asset management company? Asset management company द्वारा जो है गाइडलाइंस द्वारा कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने गाइडलाइंस दी और उन्होंने लिमिटेड पर्पस क्लियरिंग कॉर्पोरेशन जो है सेट किया? तो ये सेबी द्वारा, SEBI security exchange board of India द्वारा जो है आपकी गाइडलाइंस दी गई और जो है एसेट मैनेजमेंट कंपनीज द्वारा limited process, limited purpose clearing corporation जो है सेटअप किया गया। इसका पर्पस यही है ताकि जल्दी से जल्दी आप जो रेपो ट्रांजैक्शन होती हैं कॉर्पोरेट बिजनेस के अंदर, कॉर्पोरेट डेट सिक्योरिटीज़ के अंदर जल्दी से जल्दी हम कर सकें और सेटल्ड कर सकें कोई भी अगर डाउट आता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। सेबी की बात करें 1988 को बना था और 92 में हमें इसको स्टैट्यूटरी पावर्स मिल गई थी। Mumbai is the headquarter. Ajay Tyagi जो हैं यहाँ के, अजय त्यागी जो हैं यहाँ के क्या हैं आपके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। इंडिया की यंगेस्ट फीमेल पायलट जो है कौन है जो 25 साल की एज में जो है इंडिया की यंगेस्ट पायलट बनी, तो इनका नाम है that is Ayesha Aziz. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा और ये कश्मीरी विमेन है, कश्मीरी गर्ल है ये, super important question, Kashmiri girl है ये, दिस इज important, clear. और जब ये 15 साल की थी तो इन्होंने ट्रेनिंग करी थी और इन्होंने MiG, MiG jet, MiG 29 jet जो है चलाया था। This is important one. Answer is D option is the correct answer. और ये ग्रेजुएशन इन्होंने कहाँ से करी है? That is a Bombay flying club से, बॉम्बे फ्लाइंग क्लब। आंसर इसमें Aziza Aziz is the correct one. Chairman of the national safety council जो 3 साल के लिए अपॉइंट किए गए हैं उनके चेयरपर्सन कौन है? तो वो हैं एस एन सुब्रमण्यम। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और ये क्या करेंगे? ये प्रोवाइड करेंगे कि जो, जो वर्कर्स हैं उनके वर्क प्लेस के ऊपर उनको सेफ्टी इंश्योर करवाने की बात इन्होंने करी है। और किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? लेबर मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। और लेबर मिनिस्ट्री कौन है हमारे? दैट इज़ भूपेंद्र यादव। क्योंकि लेबर मिनिस्टर भी हैं, इन्वायरमेंट मिनिस्टर भी वही हैं जो राज्यसभा एमपी हैं, राज्यसभा एमपी हैं राजस्थान से। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, S N Subrahmanyam is the correct answer. RBI ने गाइडलाइंस इशू की हैं, आरबीआई सिस्टम बनाया है for the selected non bank lenders and urban cooperative banks के लिए, जिसमें आरबीएआई में बी का मतलब क्या है? अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और नॉन बैंक लेंडर्स के लिए गाइडलाइंस इशू करी है, आरबीआई सिस्टम बनाया है। और इस वर्ड का मतलब क्या है? आरबीआईए का मतलब है risk based, risk based internal audit, risk based internal audit, जिसमें बी का मतलब क्या है? Based, risk based internal audit. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option, clear. और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे आरबीआई की, तो आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास हैं और 25वें गवर्नर हैं हमारे आरबीआई के। Mumbai is the headquarter, this is important one, Mumbai is the headquarter. Answer is based is the correct one.
कौन सी कंपनी और मिश्र धातु निगम लिमिटेड ने एक एमओयू साइन किया है for the composite raw material, ताकि वहाँ पे डेवलपमेंट और प्रोडक्शन कर सके हम रॉ मटेरियल्स की। This is important one. So कौन सी कंपनी और मिश्र धातु निगम लिमिटेड ने किया है? तो that is a Hindustan Aeronautics Limited और आपका मिश्र धातु लिमिटेड ने ये एमओयू साइन किया है for the raw material development and production के लिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Hindustan Aeronautics Limited की अगर हम बात करते हैं तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु के अंदर, और ये 1940 के अंदर ये बना था। हेडक्वार्टर जो है इनके बेंगलुरु के अंदर ही हैं और आर माधवन, आर माधवन जो हैं यहाँ के चेयरमैन एंड एमडी हैं। Answer is A option is the right one. ISRO ने प्लानिंग करी थी ब्राज़ील का अमेजोनिया वन की जो है आपका जो है इस मंथ के अंतर्गत डालेंगे, कौन से रॉकेट से जो है प्लानिंग करी थी इनको लॉन्च करने की। तो ये प्लानिंग करी थी P S L V C fifty one से लॉन्च करने की बात करी गई थी। और ये कितने किलो का था? Six seven three, six three seven kilogram का अमेजोनिया सैटेलाइट थी जो ब्राज़ील की सैटेलाइट थी। This is important one, clear. और इसरो जो है, इसरो के हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु में। K Sivan is the president name. और इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। और जो है इसमें जो है आपका, तो ISRO is the correct answer, clear. और अगर हम बात करते हैं ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील की बात करें तो जायर बोल्सोनारो जो हैं यहाँ पे प्रेसिडेंट हैं। ब्राज़ीलिया इज द कैपिटल और Brazilian real is the currency. Answer is C option, C fifty one is the right one. अठारह और भी सैटेलाइट लॉन्च करी थी हमने। यूनाइटेड स्टेट्स ने एक्सटेंड किया है new START, that is strategic arms reduction treaty को, न्यूक्लियर आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी को रशिया के साथ कौन से साल तक? यूनाइटेड स्टेट्स ने जो है इसके ऊपर एक्सटेंड कर दिया है कंट्रोल ट्रीटी के ऊपर 2026 तक। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट की ट्रीटी को पाँच साल आगे और बढ़ा दिया गया है between the US and the Russia, very important, clear. 2026 तक। यूएस की बात करते हैं तो यूएस की कैपिटल है आपकी कौन सी? वॉशिंगटन है। और जो बाइडन जो है यहाँ के क्या हैं? प्रेसिडेंट हैं। और रशिया की बात करते हैं तो रशिया, रशिया की बात करते हैं तो रशिया के जो प्रेसिडेंट का नाम है व्लादिमीर पुतिन है और मॉस्को इज़ द कैपिटल और rouble is the currency, rouble is the currency. Answer इसमें 2026 इज़ द राइट वन। पहली स्टेट बताइए जिसने ई कैबिनेट के इंप्लीमेंट करने की यहाँ पे बात करी है। ई कैबिनेट इंप्लीमेंट करने की बात करी तो वो है आपकी हिमाचल प्रदेश। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। अगर पहली नॉर्थ ईस्ट पूछा, पहली नॉर्थ ईस्ट पूछा तो वो है अरुणाचल प्रदेश। याद रखिए नॉर्थ ईस्ट पूछा अरुणाचल प्रदेश, लेकिन पहली स्टेट है आपकी हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है Shimla. Jairam Thakur is the CM name और Rajendra Vishwanath, Rajendra Vishwanath Arlekar, that is called Arlekar जो है इनके गवर्नर का नाम है। यहाँ पे Pin Valley National Park, Simbalbara, इंदर किला, खीरगंगा और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं। Answer is A option. Arunachal Pradesh में Mouling national park, Namdapha national park देखने को मिलता है। Answer is A option, Himachal Pradesh is the correct one. Beautiful things इस पुस्तक के ऑथर का नाम बताइए। ब्यूटीफुल थिंग्स पुस्तक के ऑथर का नाम है Hunter Biden. Hunter Biden is the right one. Clear, B option बनेगा right one. Hunter Biden is the correct one. ये देखिए जी, Hunter Biden, New York Times best seller beautiful things M M और। दिल्ली गवर्नमेंट ने कैंपेन करी है ताकि इलेक्ट्रिकल गाड़ियों को, वाहनों को जो है हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर सकें और जल्दी से जल्दी हम जो है इलेक्ट्रिकल चीज़ों के ऊपर आएँ ताकि प्रदूषण को ख़त्म किया जा सके। तो कैंपेन का नाम है switch Delhi. Switch Delhi is the correct answer. Government ने सेटअप किया है टारगेट कि 25% जो है आपके इलेक्ट्रिकल गाड़ियाँ हो जाएंगी आपके जो भी है 2024 तक 25% गाड़ियाँ इलेक्ट्रिकल हो जाएंगी, स्विच दिल्ली कैंपेन के अंतर्गत बोला है। दिल्ली की बात करें तो सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। अनिल बाइजाल जो हैं यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। Answer is C option, switch Delhi is the right one. Next high commissioner of India to the Republic of Malawi. Republic of Malawi के जो हैं आपके नेक्स्ट हाई कमिश्नर का नाम बताइए कौन है, तो वो हैं एस गोपालकृष्णन जी। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। मालावी की बात करते हैं तो यहाँ पे जो कैपिटल है that is Lilong Lilongwe, Lilongwe is the capital. Lazarus Chakwera, Lazarus Chakwera जो है इनके प्रेसिडेंट का नाम है। मलावियन कवाचा, मलावियन कवाचा जो है यहाँ के करेंसी का नाम है। S Gopalakrishnan is the right one. Sphere X mission जो है कौन सी स्पेस एजेंसी के साथ जो है आपका एसोसिएट करता है? स्फीयर एक्स मिशन जो है नासा कंपनी के साथ जो है एसोसिएट करता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। स्फीयर एक्स का मतलब क्या है? That is the that is the epoch of epoch of reionization, epoch of epoch of reionization reionization and ISIS explorer, re epoch of reionization and ISIS explorer, ठीक है, ये इनका नाम है, जो है आपका नाम है, ठीक है। और जो है यहाँ पे क्या है स्फीयर में, that is called spectrophotometer, spectrophotometer photometer, ठीक है। तो ये अब बड़ा सा नाम है, आपको पता होना चाहिए। और जो है स्पेस एक्स ने इसको लॉन्च किया है फाल्कन 9 रॉकेट से। आंसर इसमें क्या बनेगा? नासा। नासा के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनका नाम क्या है? That is Bill Nelson, Bill Nelson. और नासा के जो हेडक्वार्टर है that is a Washington. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, NASA is the correct answer, NASA. So ये लॉन्च किया था स्फीयर एक्स। सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। आई होप आपको मजा आया होगा। परसों अगेन आज का आ, कल का दिन छोड़ के परसों जो है हम दोबारा से एक हमारा फोर्थ सेट लेके आएंगे और जो अपडेट्स होंगे वो आपके टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपडेट होंगे। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे आपको polity, history, geography, science, economics, environment के पेपर्स आते हैं, क्वेश्चन आते हैं, तो मेरा टेन थाउजेंड एमसी कोर्स हमारा बेस्ट सेलिंग कोर्स है जिसके अंदर हमने chapter wise, topic wise MCQ discuss किए हैं डिटेल में, ठीक है। और यहाँ पे आप जो है जो है Vipan twenty coupon code use करके जो है अपना डिस्काउंट ले सकते हैं। थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक इसका लास्ट डे है। एक अगस्त से इस कोर्सेज के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। और दूसरी बात, थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को है इसके अंदर एक मॉक Test Series में स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मॉक Test Series भी आएगी। जीएस कोर्स जो है हमारा पूरा का पूरा जो है थियरी कोर्स है, इसके अंदर हमने बेसिक चीज़ों को डिस्कस किया है टॉपिक वाइज। अब आप इन कोर्सेज को कहाँ से ले सकते हैं? दो जगह से, study iq ऐप के ऊपर या हमारी वेबसाइट study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबा दीजिए, टेन थाउजेंड एमसी कोर्स तीसरे नंबर पे दिखेगा और जीएस कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। जो भी कोर्स अच्छे लगे परचेज करें। सो आगे बढ़ते हैं। Thank you so much, good luck guys, take care, bye bye.